नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूँ suresh shrimali. आपकी समस्याओं के समाधान को लेकर मैं आ रहा हूँ 8 और 9 सितंबर को सिंगापुर में। बात हो चाहे जॉब की या फिर बिजनेस की हो, पर्सनल लाइफ या प्रोफेशनल लाइफ की तकलीफ हो या ग्रहों की किसी बुरी दशा से हम जूझ रहे हैं, तो समस्या शब्द बना है तो समाधान भी शब्द बना है। मैं करूँगा आपकी जन्म kundali का विश्लेषण और सही और सटीक वो उपाय जो आपकी जिंदगी को बेहतर बना सकते हैं। आप मुझसे पर्सनली मिलने के लिए दिए गए नंबर पे संपर्क कर सकते हैं, आप वहाँ पर व्हाट्सएप कर सकते हैं, आपको पूरा कंप्लीट जवाब मिल जाएगा। तो मिलते हैं जल्द सिंगापुर में। नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूँ suresh shrimali. ग्रहों के सेनापति मंगल मैनेजमेंट गुरु बुध के घर में प्रवेश करेंगे 26 अगस्त से लेकर 20 अक्टूबर 2024 तक। इस विशेष कार्यक्रम आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। वैदिक astrology में मंगल ग्रह को पापी ग्रहों का दर्जा मिला हुआ है। मंगल अग्नि तत्व को प्रतिनिधित्व करते हैं। इसे जमीन का कारक यानी भूमिपुत्र भी कहा जाता है। इलेक्ट्रॉनिक्स, कंप्यूटर, सॉफ्टवेयर के कारक माने जाते हैं। मंगल को युद्ध का देवता भी कहा जाता है क्योंकि सेनापति है। मंगल आपकी फिजिकल फिटनेस, कॉन्फिडेंस, कई बार अहंकार, क्रोध, वीरता और साहस जैसे गुण इनको मिलते हैं। ऐसे लोग बहुत अच्छे सर्जन बनते हैं और साथ में पुलिस, फौज, प्रशासन, एडमिन सर्विसेज में जाना है तो मंगल का मजबूत होना जरूरी है। मंगल आपके शरीर में रक्त, मांसपेशियाँ और हड्डियों पर भी काफी हद तक अपना रोल निभाते हैं। मंगल ग्रह शुभ हो तो ये सब शुभ होते हैं और मंगल अशुभ हो तो कई प्रकार की तकलीफें आ जाती हैं। इसी विशेष कार्यक्रम को मैं डिजिटल बोर्ड के माध्यम से मेष से मीन राशि तक के सफर में आपको लेके जाऊँगा। सफर शुरू करें उससे पहले एक इंपॉर्टेंट बात, आप अपनी पर्सनल या प्रोफेशनल लाइफ की किसी समस्या को लेकर फिलहाल मुझसे पर्सनली मिलना चाहते हैं तो मैं 25 और 30 अगस्त को दिल्ली हूं, 31 अगस्त बड़ौदा, 1 सितंबर मुंबई, 7 सितंबर दिल्ली, 8 और 9 सितंबर को सिंगापुर में रहूँगा, 10, 11, 12 और 13 सितंबर को मेलबर्न में रहूँगा यानी ऑस्ट्रेलिया, 14, 15, 16 सितंबर को सिडनी ऑस्ट्रेलिया में रहूँगा। भारत लौटने पर 21 सितंबर को मुंबई, 22 सितंबर नागपुर, 28 सितंबर दिल्ली और 29 सितंबर को लखनऊ रहूँगा। आप चाहें तो यहाँ पर्सनली मिल सकते हैं या फिर टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अपॉइंटमेंट के द्वारा भी जुड़ सकते हैं। आइए मेष राशि से सफर को शुरू करते हैं। आपकी राशि और एट्थ हाउस जो कि हमारे कॉमन सेंस का घर भी माना जाता है, आयु का घर माना जाता है, और यहाँ के लॉर्ड बनकर मंगल थर्ड हाउस में रहेंगे। आपकी डिग्निटी और बड़ा शानदार रहेगा। आप किसी नए काम की शुरुआत करते हैं, स्टार्टअप और दूसरी बिजनेस डील को लीगल अवेयरनेस के साथ आगे बढ़ोगे तो लाभ मिलेगा। इसमें आपकी वाणी भी बड़े शानदार होने वाली है, क्योंकि वाणी के कारक बुध के घर में ही मंगल जा रहे हैं। आपकी बात को अब तूल दिया जाएगा। आप अपने ऑफिस को प्रोफेशनल वर्क प्लेस के हिसाब से चेंज कर पाएँगे और असरदार माहौल बना पाएँगे।
हम सफर के साथ बैलेंस रिलेशन रखने में आप सुखी होने वाले हैं। आपकी बात अब लोग मानेंगे। जो लोग राइटर है, जो लोग किसी प्रकार के मीडिया लाइन से जुड़े हुए, यूट्यूबर है, ब्लॉगर है, या कोई भी प्रकार की स्किल डेवलप करना चाहते हैं, अपनी हुनर को निखारना चाहते हैं, उनकी परफॉर्मेंस शानदार रहेगी। मंगल की चौथी दृष्टि रोग भाव पर है। कोई पुराना रोग किसी डॉक्टर की मदद से परमानेंट ठीक हो सकता है। इम्यूनिटी मजबूत करने के लिए योग, प्राणायाम और स्पोर्ट्स एक्टिविटी को आप ज्वाइन करिए। भाग्य स्थान पर साथ आपको मिलने वाला है क्योंकि दृष्टि है वहां पर, और कर्म स्थान और पिता के घर पर दृष्टि होने से पिता की सलाह आपके बहुत काम आएगी। कर्म में कुछ तब्दीली और चेंज होने वाले हैं। आपका एडमिनिस्ट्रेशन शानदार रहने वाला है। गवर्नमेंट जॉब की चाहत रखने वाले लोगों के लिए शानदार समय हो सकता है। आप मंगलवार के दिन थोड़े भुने हुए चले चने तथा थोड़े गुड़ मिलाकर बंदरों को खिलाएं। हनुमान चालीसा का पाठ करिए हनुमान जी के मंदिर में, शीघ्र आपके मंगल मजबूत होंगे। बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि में मंगल एक तो ट्वेल्थ हाउस जो कि नाश और खर्चे, खर्चे का घर है, इसके लॉर्ड बनते हैं, और सेवंथ हाउस जो कि लाइफ पार्टनर और बिजनेस पार्टनर का घर है। इन दोनों के लॉर्ड बनकर ये आपके धन भाव और पैतृक संपत्ति के घर में विराजमान रहेंगे। आपकी जुबान में थोड़ा अहंकार झलकने वाला है, इस पर ध्यान देना पड़ेगा। पैतृक संपत्ति या संपत्ति को लेकर कोई विवाद हो सकता है। अपना ही कोई दोस्त या साथी या रिश्तेदार आपका पैसा फंसा सकते हैं, उधार लेंगे फिर वापस नहीं देंगे। इससे पैसा फंसना, नुकसान और धोखे की स्थिति हो सकती है। अपने बिजनेस में किसी भी तरह के इन्वेस्टमेंट से पहले एक्सपर्ट की एडवाइस आपके लिए बेनिफिशियल रहेगी। प्रोफेशनल और पर्सनल चीजों में आपको थोड़ा बैलेंस रखना चाहिए, वरना मेंटल स्ट्रेस दे सकते हैं। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ यादगार पल आप बिताने वाले हैं, लेकिन आपके घर के बड़े बुजुर्ग स्पेशली ग्रैंड पेरेंट्स को कोई तकलीफ आ सकती है। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स के लिए ये यादगार और शानदार समय हो सकता है। आपके इंतजार की घड़ियां अब जल्द ही समाप्त होने वाली है। घर में बड़े बुजुर्ग स्पेशली जो बीमार हैं, उनको जोड़ों की तकलीफ, हार्ट की तकलीफ या गले की तकलीफ परेशान कर सकती है। महिलाओं को हड्डियों की जो परेशानी है वो बढ़ सकती है, हार्मोनल डिजीज हो सकती है। पैसा जोड़ना एक बड़ा टास्क रहेगा, इसलिए थोड़ी सी मेहनत ज्यादा करनी है। हर काम को रिसर्च एंड डेवलपमेंट के तरीके से आपको आगे बढ़ाना है। बिना सोचे समझे कुछ भी बोलना या करना नुकसान दे सकता है। भाग्य आपका साथ जरूर देंगे, आपको अपने कर्म का दामन थामे रखना है। मंगलवार के दिन एक लाल कपड़े में मसूर की दाल, पांच कोई भी लाल फल, गुड़ और एक मीठा पान, दस ग्राम लौंग, कुछ दक्षिणा, सिंदूर की पोड़िया, इन सबको बांधकर हनुमान जी के चरणों में रख दीजिए मंगलवार को। आपके मंगल भी मजबूत होंगे और आपके जीवन में भी मंगल ही मंगल होगा। बात करते हैं मिथुन राशि की, जिसमें अब मंगल प्रवेश करने जा रहे हैं। यहां पर मंगल आपके छठे घर के भी लॉर्ड बनते हैं और इनकम हाउस के लॉर्ड होकर आपकी राशि विराजमान है। आपका मैनेजमेंट, प्लानिंग, ऑर्गेनाइज करने का तरीका शानदार रहेगा, एडमिनिस्ट्रेशन शानदार रहेगा। आपकी ड्रेसिंग सेंस और जो स्टाइल है वो थोड़ी और लोगों से अलग रहेगी, लेकिन अहंकार भी साथ साथ में आएगा, इससे बचना है।
बिजनेस में ज्यादा प्रॉफिट नहीं, बस प्रॉफिट मिल जाए, इसलिए मार्केट को वॉच करें, रिसर्च के बाद डेवलपमेंट करें। जॉब करने वाले लोग बेहतर काम और बेहतर मैनेजमेंट कर पाएंगे। बॉस जल्दी आपको बड़ी जिम्मेदारी दे सकते हैं। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर में कोई बोल्ड या बड़ा डिसीजन लेना है तो थोड़ा शांति से चलना चाहिए। आपके जुबानी अहंकार की वजह से परिवार में झगड़े फसाद हो सकते हैं। हायर एजुकेशन के स्टूडेंट किसी सेमेस्टर या एग्जाम की उम्मीद लगाकर बैठे हैं तो आपकी परफॉर्मेंस शानदार रहेगी। इस समय विशेष में मेडिकल पर एक्सपेंडिचर आपका बढ़ने वाला है। आपको हर काम को सोच समझ के करना है। स्पेशली कोई नए रिश्ते और नए रिलेशन बनाने, उस पर ध्यान देना पड़ेगा। नई गाड़ी खरीदना, नई कोई प्रीमिसेस, अपनी दुकान, ऑफिस, फैक्ट्री खरीदने पर धन खर्च हो सकता है। इसके साथ साथ माता, भवन, भूमि, वाहन, इन्वेस्टमेंट पर भी आपकी नजर रहेगी। लाल वस्त्र लेकर उसमें दो मुट्ठी मसूर की दाल और कुछ दक्षिणा लेकर हनुमान जी के चरणों में मंगलवार को रख दीजिए, आपका बेड़ा पार होगा। बात करते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि में मंगल आपके कर्म और पिता के घर के लॉर्ड बनते हैं और साथ में संतान के घर और साथ में लव पार्टनर का घर है, एजुकेशन का घर है, एंटरटेनमेंट का घर है। इन दोनों के लॉर्ड होकर अब ट्वेल्थ हाउस में रहेंगे। व्यर्थ का जो तनाव और ट्रैवल, ये दोनों आपको परेशान कर सकते हैं, इसलिए सोच समझकर ऑर्गेनाइज ट्रैवल करिए। मेडिकल पर एक्सपेंडिचर आपके बढ़ सकते हैं। इसके अलावा आपका धन ज्यादा खर्च होगा और उससे चीजें कम मिलेगी। कोई डील आप महंगी करने वाले, इससे बचना होगा। अपने बिजनेस को नेशनल या इंटरनेशनल लेवल पर पहुंचाने के लिए रफ्तार पकड़नी होगी और ट्रैवल भी आप करेंगे, लेकिन ऑर्गेनाइज करना है। आपका कंसंट्रेशन ही और डेडिकेशन ही आपको आगे रखेंगे, लेकिन आपके साथ पॉलिटिक्स और बैक बाइटिंग की समस्या हो सकती है, स्पेशली जॉब करने वाले लोगों को। जॉब चेंज करना और पिता की सलाह बहुत काम आ सकती है। आपके परिवार और कुटुंब में एकता बनाए रखने के लिए आपको कोई त्याग करना पड़ेगा। कम्युनिकेशन लेवल, नया संचार करना पड़ेगा, बस जल्दीबाजी मत करना, बिल्कुल समझदारी से काम करना। जो लोग पुलिस, फौज, प्रशासन, कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, उन स्टूडेंट को टारगेट अपना साफ दिखाई देगा, लेकिन कुछ लोग हैं जो उसे भटकाने का प्रयास करेंगे, क्योंकि राहु शनि का दो बारह का संबंध है। हालांकि देवताओं के गुरु बृहस्पति और मंगल दोनों आसपास हैं, इसलिए चीजें आप संभाल लेंगे। मेंटली और फिजिकली फिट बनने के लिए बातें नहीं करनी है, अब योग, प्राणायाम और स्पोर्ट्स एक्टिविटी को अपनाना है। नेगेटिव लोग और नेगेटिव एनवायरनमेंट से तुरंत अपने आप को दूर कर लीजिए। मंगलवार का व्रत करें, एक समय बिना नमक की रोटी खानी चाहिए और हनुमान जी के मंदिर में बिना नमक की रोटी गुड़ और घी के साथ अर्पित करिए। वहीं पर बैठकर सुंदरकांड का पाठ करना या उसे सुनना बहुत शुभ रहेगा। आइए बात करते हैं अब सिंह राशि की। सिंह राशि में मंगल भाग्य स्थान के लॉर्ड बनते हैं और फोर्थ हाउस के जो हमारे सुख सुविधाओं के घर है, हमारे माता जी का घर है, इन दोनों के लॉर्ड मंगल बनकर इनकम हाउस में विराजमान रहेंगे। ये बड़ा प्लस पॉइंट है। पापी ग्रहों का इलेवंथ हाउस में शुभ और पुण्य फल देने का कारण माना जाता है। आपका मैनेजमेंट, प्लानिंग और ऑर्गेनाइज करने का तरीका, एडमिनिस्ट्रेशन शानदार रहेगा। आपकी स्किल, क्वालिटी, एबिलिटी बोलेगी, आप नहीं बोले। बिजनेस को डेवलप करने के लिए टीम को हायर करना होगा। टेक्नोलॉजी और नए लोगों को अगर आप हायर करते हैं, नया कोई प्रीमिसेस लेते हैं, नई गाड़ी लेते हैं या फिर किसी और चीज में खर्चा करते हैं जो आपकी इनकम बढ़ा सके, वो आपके लिए भलाई वाला काम होगा। अनएम्प्लॉयड पर्सन को अपनी अनुकूल जॉब प्राप्त करने के लिए पुरजोर कोशिश करनी पड़ेगी। फैमिली लाइफ में परिवार के साथ खुशनुमा समय व्यतीत करने वाले हैं। जो दंपति संतान की चाहत रखने वाले थे उनको संतान अब जल्द मिलेगी। रुका हुआ पैसा प्राप्त हो सकता है, पैतृक संपत्ति के मामले हल हो जाएँगे और रोग भी आपका ठीक हो सकता है। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स डू मोर, एक और प्रयास आपको सुखद एहसास दिलाएँगे। संतान के लिए तो मैंने अभी आपको बताया, लेकिन संतान से सुख भी आपको मिलेगा और आप संतुष्ट हो जाएँगे। मंगलवार के दिन सात त्रिकोणी ध्वजा हनुमान जी के मंदिर में अर्पित करें, मंगल ग्रह मजबूत होंगे। बात करते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि में सबसे पहले तो मंगल आपके एट्थ हाउस जो कि कॉमन सेंस का घर है और साथ में आपके थर्ड हाउस जो कि भाई बहन डिग्निटी का घर है, इन दोनों के लॉर्ड होकर अब टेंथ हाउस में विराजमान रहेंगे। एनर्जी लेवल शानदार रहेगा। बेहतर एडमिनिस्ट्रेशन से और बेहतर अपनी वोकेबलरी, अपने प्रेजेंटेशन से, अपनी जुबान से आप काम कर पाएँगे। नियम कायदे कानून में रहना होगा। कोई भी इलीगल एक्टिविटी आपको लीगल कॉम्प्लिकेशन में डाल सकती है। इसके अलावा जॉब चेंज करना, प्रोफेशन बदलाव होना, ट्रैवल करके नए अनुबंध करने का आपको मौका मिलेगा। आप अवेयर जरूर रहिएगा ऐसे लोगों से जो आपके दुश्मन हैं, आपसे जलन रखते हैं। आपके बॉस इस समय विशेष में आपके काम से पूर्ण रूप से खुश नहीं होंगे, क्योंकि आप किसी और पे भरोसा करके काम देने वाले वो ढंग से नहीं करेंगे और आप उसमें फंस जाएँगे। माँ बाबूजी की सेहत पर विशेष ध्यान देना है और लाइफ पार्टनर और आपकी माता जी के बीच में अगर बनती नहीं है तो आपको कोऑर्डिनेशन बिठाना चाहिए। फ्री टाइम में अपनी जो हॉबीज है उसे ज़रूर डेवलप करिए और अपनी स्पीकिंग क्वालिटी, अपनी वोकेबलरी को और स्ट्रॉन्ग करिए। अपनी पर्सनैलिटी को डेवलपमेंट करने के लिए या डेवलप करने के लिए कुछ और स्पेशल आपको करना होगा। <clears throat> इसके अलावा आपका कॉमन सेंस बहुत अच्छा काम करेगा, इनोवेटिव और क्रिएटिव आइडियाज आपको मिलेंगे। लेकिन हाई या लो ब्लड प्रेशर, ज़्यादा गैजेट्स का यूज, रात को ज़्यादा देर जगना आपको एंग्जाइटी का शिकार बना सकता है। मंगलवार के दिन ओम क्राम क्रीम क्रोम सह भौमाय नमः एक माला जाप करके अगर आप अपने काम पर निकलते हैं तो आपके साथ मंगल ही मंगल होगा। आइए बात करते हैं अब तुला राशि की। तुला राशि में मंगल एक तो सेकंड हाउस जो कि धन और पैतृक संपत्ति का घर होता है, इसके लॉर्ड बनते हैं। दूसरा ये सेवंथ हाउस के लॉर्ड बनते हैं जो कि हमारा लाइफ पार्टनर और, और बिजनेस पार्टनर का घर होता है। फिर विराजमान रहेंगे नाइन्थ हाउस में। नाइन्थ हाउस में जाने पर भाग्य आपका साथ देगा, आप ट्रेवल करेंगे, माता, भवन, भूमि, वाहन, इन्वेस्टमेंट और शुभ और मांगलिक कार्य पे खर्चे करेंगे। बिजनेस में कोई नया जो इनोवेटिव आइडियाज आप अपना सकते हैं। प्रॉफिट के लिए नई कोशिश आपको लाभ देगी। मार्केट में आपकी और आपके प्रोडक्ट की रेपुटेशन बेहतर हो सकती है। कूल और काम रहकर अपनी पर्सनैलिटी का ध्यान रख के अगर आप काम करोगे तो आत्मविश्वास बढ़ेगा और इससे ही आपकी सैलरी बढ़ना और प्रमोशन के रास्ते आसान होंगे।
घर में माताजी और बड़े बुजुर्गों की सेहत खराब हो सकती है। आपकी पत्नी या पति और आपके सासू जी के बीच में या अपनी माता जी के बीच में कोई झगड़े फसाद हो सकते हैं। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स के लिए यह समय बहुत शानदार है क्योंकि नवम पंचम राजयोग शनि और मंगल का बनने वाला है। आईटी, लॉ और मेडिकल के स्टूडेंट के लिए यादगार और शानदार समय है। पुरानी कोई बीमारी, चाहे वो मानसिक थी या शारीरिक थी, उसमें अवेयरनेस से वो बीमारी अब काफी हद तक खत्म हो जाएगी। मंगलवार के दिन हनुमान जी को लौंग, गुड़ और पान के पत्ते के ऊपर इसे रखकर भोग लगाएँ, चमेली के तेल का दीपक प्रज्वलित करें और फिर हनुमान चालीसा या बजरंग बाण का पाठ करिए, आपकी मनोकामना पूर्ण होगी। आइए बात करते हैं अब वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि में आपके राशि के लॉर्ड खुद मंगल बनते हैं और छठा घर जो कि रोग, कर्जा और दुश्मनों का है, इन दोनों के लॉर्ड बनकर अब एट्थ हाउस में विराजमान रहेंगे। एट्थ हाउस में मंगल बहुत एग्रेसिव बनाते हैं, गुस्से वाले बनाते हैं। अपनी टांग हमेशा आगे रखना कि मैं ही समझदार हूं, बाकी सब मूर्ख हैं, और गुस्से और आवेश से वो दुश्मन बना लेते हैं। दुश्मनों से दुश्मनी रखने से आपको कोई घात मिल सकती है, आप कोई वाहन से चोट दुर्घटना के शिकार होंगे या फिर लापरवाही से आपको कोई चोट हो सकती है। लेकिन बिजनेस एसेट्स में कुछ कमी संभव है। गलत चीजें जो आपको नहीं खरीदनी चाहिए वो शॉपिंग कर लेंगे, जो नहीं बेचना चाहिए वो आप बेच देंगे, चाहे शेयर बाजार हो या जमीन हो। इसलिए शांति से समय को निकालना चाहिए। हाँ, जॉब में आपकी बढ़िया परफॉर्मेंस रहेगी, मैनेजमेंट प्लानिंग ऑर्गेनाइज अच्छे ढंग से कर पाएँगे, मन चाही सफलता मिल पाएगी, हार्ड वर्क और स्मार्ट वर्क आप जरूर कर पाएँगे। फैमिली लाइफ और लव लाइफ में कोई त्याग करना पड़ेगा, तब जाकर आप रिलैक्स फील करेंगे। लेकिन आपको कोई धोखा दे रहे हैं या दे रही है वो उजागर जरूर हो जाएगा। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, मन भी लगेगा और आपको रिजल्ट भी अच्छे मिलेंगे। मेंटल और फिजिकल फिटनेस के लिए अब बातें करने से काम नहीं चलेगा, अब बराबर मेहनत करनी होगी। जिम जाइए, चाहे योग प्राणायाम करिए या फिर कोई स्पोर्ट्स एक्टिविटी ज्वाइन करिए। मंगलवार के दिन किसी भी दक्षिण मुखी हनुमान जी मंदिर जाकर दीपक का दान करने से लाभ मिलता है। बात करते हैं धनु राशि की। धनु राशि में मंगल सबसे पहले तो पंचम स्थान जो कि संतान का, शिक्षा का घर है, और दूसरा ट्वेल्थ हाउस जो कि खर्चे का है। इन दोनों के लॉर्ड होकर अब आपके सेवंथ हाउस पर रहेंगे। अगर सगाई हो चुकी है और शादी होने वाली है तो आपके पुराने कोई बॉयफ्रेंड, गर्लफ्रेंड या कोई रिलेशन था वो उजागर हो जाएँगे या वो कुछ अड़ंगा डालने की कोशिश करेंगे। घर में शुभ और मांगलिक कार्य होते होते कोई डिस्टर्बेंस हो सकता है। लाइफ पार्टनर और बिजनेस पार्टनर के बीच कोई गलतफहमी पैदा हो सकती है, इससे आपको बचना होगा। आपका एनर्जी लेवल बड़ा शानदार रहेगा और बिजनेस कैपिटल जो बढ़ाने के लिए, प्रॉफिट को बढ़ाने के लिए आपका कॉन्फिडेंस काम करेगा और अच्छी डील आपको मिल सकती है। अनुभवी लोगों की टीम आप हायर करने वाले हैं। जॉब में बदलाव हो सकते हैं, लेकिन राहु शनि का जो दो बारह का संबंध है वो और शुक्र केतु की युति टेंथ हाउस में, कोई गलती आप करने वाले जानबूझ के नहीं करेंगे, लेकिन ओनेस्टी की कमी होना या कुछ हो सकता है आपको इलीगल एक्टिविटीज जुड़ जाएँ, इससे आपको तकलीफ आ सकती है।
जिनकी हाल ही में जॉब लगी है या हाल ही में शादी हुई है, उनको अपनों के साथ ही कोई गलतफहमी होने वाली, इससे बचना होगा। जो आईटी प्रोफेशनल हैं, जो एआई टेक्नोलॉजी का यूज करते हैं, उन लोगों के लिए बड़ा शानदार ये समय है। इसमें प्लेसमेंट भी आपको अच्छा मिल सकता है। जहां पर स्ट्रेस है, जहां नेगेटिव वातावरण है, वहां अपने आप को दूर कर दीजिए, वरना बैठे बैठाए आप भी निराशावादी बन जाएंगे। मंगलवार के दिन हनुमान जी के समक्ष कच्ची घानी के तेल का दीपक प्रज्वलित करें और वहीं बैठकर सुंदरकांड का पाठ करना या उसे सुनना बहुत सुखद एहसास दिलाएंगे। बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि में फोर्थ हाउस जो कि हमारे माता जी का है, ओन प्रॉपर्टी, ओन व्हीकल, सुख सुविधाओं का है और इनकम हाउस और नए इनकम सोर्सेज का घर है। इन दोनों के लॉर्ड होकर छठे घर में विराजमान रहेंगे। दुश्मनी को खत्म कर दीजिए, दुश्मन को नहीं। इसके अलावा कर्जे चुकाइए, वरना किसी से झगड़े फसाद हो जाएंगे। पुराना रोग वापस आ सकता है, मेडिकल पर एक्सपेंडिचर आपके बढ़ सकते हैं। बिजनेस में प्रोफेशनलिज्म नहीं अपनाया तो मैस हो जाएगा और काम में डिले होंगे। जॉब में नए ऑफर मिल सकते हैं, लेकिन दूर दराज की यात्रा करनी पड़ेगी। अनएम्प्लॉयड पर्सन को अपनी स्किल के अनुसार जॉब मिलने में थोड़ी टाइम लग सकता है। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ शक, गलतफहमी पैदा हो सकते हैं। ट्रांसपेरेंसी की कमी हो सकती है। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, उम्मीद से बेहतर परिणाम तो आप चाहते हैं, लेकिन वैसी मेहनत आप नहीं कर पाते क्योंकि गैजेट्स बीच में आ जाते हैं या फिर प्यार, इश्क और मोहब्बत या रात को देर तक जगना या कोई नशा हो सकता है, इससे बचना होगा। सेहत को लेकर अवेयर रहना पड़ेगा। ट्रैवल बड़ा शानदार रहेगा, इसे ऑर्गेनाइज तरीके से करिएगा। माता, भवन, भूमि, वाहन, इन्वेस्टमेंट, शुभ और मांगलिक कार्यों पर आपके खर्चे होने वाले हैं। इसके अलावा आपको अपने कोई पुरानी चीज बेचकर नई चीज लेने का मौका मिलेगा। आने वाले फेस्टिवल सीजन के लिए कुछ स्पेशल करने वाले हैं और साथ में अच्छी गाड़ी आपको मिल सकती है। नए इनकम सोर्सेज आप जनरेट करने वाले हैं। मंगलवार के दिन हनुमान जी के सामने एक पानी वाला नारियल अपने ऊपर से सात बार उबार कर वहीं फोड़ दीजिए और सबको प्रसाद बांट दीजिए। कुछ दक्षिणा के साथ घर लौट आइए, मंगल ग्रह मजबूत हो जाएंगे। बात करते हैं कुंभ राशि की। कुंभ राशि में सबसे पहले तो मंगल आपके पराक्रम और भाई बहन के घर के लॉर्ड बनते हैं और दूसरा कर्म और पिता के लॉर्ड बनते हैं और फिर विराजमान रहेंगे पंचम स्थान जो कि संतान का घर है, शिक्षा का घर है, एंटरटेनमेंट का घर है, लव पार्टनर का घर है। एक बात तो तय है कि आपकी जुबान बेहतर काम करेगी, आपकी बात को वैल्यू मिलेगी। बिजनेस में आप अपनी कमजोर कड़ियों का पता लगाकर मजबूती से आगे बढ़ने वाले, उसे मजबूत करने वाले हैं। संतान की चाहत रखने वाले दंपति अब खुश होने वाले हैं। शिक्षा में बड़ा अच्छा लाभ मिलेगा, नए इनकम सोर्सेज मिलेंगे, शेयर बाजार, वायदा बाजार, जमीन में कोई अच्छी डील हो सकती है। अनएम्प्लॉयड पर्सन आलस्य, ओवर कॉन्फिडेंस, लापरवाही के कारण हाथ आई हुई जॉब आपके हाथ से निकल जाएगी। फैमिली लाइफ में अगर सेटिस्फैक्शन चाहिए तो छोटा या बड़ा कोई त्याग आपको करना पड़ सकता है। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, मेडिटेशन और ईश्वर की आराधना से दिन की शुरुआत करोगे तो बेहतर पढ़ाई और बेहतर काम कर पाएंगे। आपको अज्ञात भय, घबराहट, बेचैनी, डर और चिंता महसूस होने वाली है।
पिता की सलाह मानेंगे नहीं, बाद में पछताएंगे और साथ में नया इनकम सोर्सेज आप जनरेट कर सकते हैं। इसके अलावा आपको अपने भाई बहनों की कंपनी पर भी नजर रखनी है, उनके साथ बॉन्डिंग मजबूत करने पर भी ध्यान होना चाहिए। मंगलवार के दिन 11 पीपल के पत्तों को गंगा जल से धोकर जय श्री राम लिख दीजिए और उनकी माला बनाकर हनुमान जी को पहना दीजिए, आपका बेड़ा पार होगा। बात करते हैं मीन राशि की। मीन राशि में सबसे पहले धन भाव और पैतृक संपत्ति के घर और सेवन, माफ करिएगा, जो भाग्य स्थान है, इन दोनों के लॉर्ड बनकर ये विराजमान रहेंगे आपके मंगल फोर्थ हाउस में। पुरानी कोई गाड़ी और व्हीकल बेचकर नया लेने वाले हैं, घर की सुख सुविधाएं बढ़ने वाली, दुकान, ऑफिस, फैक्ट्री या कोई घर खरीदने का सपना आपका साकार हो सकता है। रिनोवेशन पर धन खर्च होगा। माता जी का आशीर्वाद और पिता की सलाह से आपके ज्यादातर काम बनेंगे। इसके अलावा जॉब या प्रोफेशन में कुछ परिवर्तन आने वाले हैं। बिजनेस एक्सपांशन के लिए आपकी रफ्तार और तेज होने वाली है। गवर्नमेंट जॉब करने वाले या गवर्नमेंट जॉब की चाहत रखने वाले दोनों ही लोगों के लिए बेहतर समय आ रहा है। आपके डिसीजन आपको बेहतर प्रूव करने वाले हैं। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ मिसअंडरस्टैंडिंग अब खत्म होने वाली है। कंपटीशन की तैयारी करने वाले स्टूडेंट घर से दूर जाकर पढ़ाई करेंगे तो बेहतर काम कर पाएंगे। पढ़ाई या किसी और काम से नए इनकम सोर्सेज आप जनरेट करने वाले हैं। फैमिली में सभी के स्वास्थ्य का ध्यान रखिए, लेकिन अपना ध्यान रखना सबसे पहले शुरू करिए। आप सुखी और स्वस्थ रहेंगे तभी आप दूसरों को कर पाएंगे। मंगलवार के दिन हनुमान जी का गंगा जल से अभिषेक करें और वहीं पर बैठकर हनुमान चालीसा का पाठ करिए, आपका बेड़ा पार होगा। मेरे प्रिय साथियों, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए। आप मुझसे पर्सनली मिल सकते हैं या फिर टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अपॉइंटमेंट के द्वारा भी जुड़ सकते हैं। दिए गए नंबर पर संपर्क करके पूरी जानकारी हासिल कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद। नमस्कार मेरे प्रिय ऑस्ट्रेलिया के दर्शकों, मैं हूं suresh shrimali. मैं आ रहा हूं आपसे मिलने मेलबर्न और सिडनी। बात चाहे जॉब की हो, प्रोफेशन की हो या फिर बिजनेस की हो, जॉब छोड़कर बिजनेस करना चाहते हो या कोई सिटी चेंज करना चाहते हैं, शादी में तकलीफ है या मैरिटल लाइफ में कोई इश्यूज है, किसी भी प्रकार की पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में तकलीफ है, तो Grahon Ka Khel ये बताता है कि समस्या शब्द बना है तो समाधान शब्द भी बना है। मैं करूंगा आपकी जन्म kundali का विश्लेषण और वो सटीक उपाय आपको बताऊंगा जिससे आपकी जिंदगी सरल और बेहतर हो सके। आप मुझसे 10, 11, 12 और 13 सितंबर को मेलबर्न में मिल सकते हैं, 14, 15, 16 सितंबर को सिडनी में मिल सकते हैं। दिए गए नंबर पर संपर्क करके आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। आपको अपॉइंटमेंट की पूरी डिटेल और जानकारी मिल जाएगी। तो मिलते हैं जल्द ऑस्ट्रेलिया में।